तो बच्चों, इस वीडियो के अंदर हम करेंगे क्लास टेंथ के चैप्टर नंबर फाइव एपी की एक्सरसाइज 5.2 का क्वेश्चन नंबर 15। तो क्वेश्चन नंबर 15 हमें दिया है, for what value of N are the nth term of two APs, ये दो एपी दे रखी है इक्वल, मींस एन की वो क्या वैल्यू होगी जिसके लिए एनथ टर्म दोनों ही एपी की क्या आ जाए, सेम आ जाए। मींस हमें इसकी कोई एक टर्म होगी, मान लीजिए ऐसा उसको मैंने कह दिया ए एन, इसकी भी ए एन और इसकी भी ए एन, दोनों की दोनों कैसी होंगी, इक्वल होंगी। तो वो कौन से नंबर पर होंगी ये हमें बताना है। जैसे यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये वाली जो टर्म्स है ये दो दो करके बढ़ रही हैं, यहाँ पर ये सेवन सेवन करके बढ़ रही हैं। तो एक टर्म ऐसी होगी जो इसकी और इसकी दोनों की दोनों सेम आएंगी। ठीक है, ध्यान से समझ लेना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इसके अंदर सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस वाली एपी के लिए ए एन की वैल्यू निकालते हैं। तो उसके लिए पहले आप इसमें फर्स्ट टर्म क्या लिखोगे, फर्स्ट टर्म है यहाँ पर जिसको आप ए से भी डिनोट करते हो, ये पहली एपी के लिए बात कर रहे हैं हम, वो है 63। और यहाँ पर कॉमन डिफरेंस कितना है, कॉमन डिफरेंस है जिसको डी से डिनोट करते हैं A two minus A one. तो यहाँ पर 65 में से क्या माइनस कर देंगे हम, 63। 65 में से अब 63 को माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा, 2। अब यहाँ से आप अगर ए एन निकालना चाहो तो ए एन का फॉर्मूला होता है A plus N minus one into D. ठीक है, अब ए एन क्या है वही तो हमें पता करना है, बल्कि एन पता करना है। ए एन का तो इसने पूछा ही नहीं, अगर ए एन भी पूछेगा तो वो भी मैं आपको बता दूंगा कि अगर ए एन की पूछता तो हम कैसे निकालते हैं। ए की जगह पर क्या रख देते हैं, 63, फिर एन माइनस वन को ऐसे ही लिख लो और डी की जगह पर क्या लिख दो, 2। अब यहाँ पर इसको इधर भेजने से तो कुछ है नहीं, बस आपको इसी को ही सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप इसको लिख सकते हो 63 प्लस 2 की मल्टीप्लाई जब एन में करेंगे तो टू एन, टू की मल्टीप्लाई जब टू में करेंगे तो 2। यहाँ पर ये भी एक कांस्टेंट टर्म है और माइनस का 2 भी एक कांस्टेंट टर्म है, तो ये दोनों की दोनों माइनस हो जाएंगी, तो ये हो जाएगा 61 प्लस टू एन, 63 में से 2 गया तो 61। ऐसे ही इस वाली एपी के लिए निकालोगे, इसकी जो फर्स्ट टर्म है, ठीक है, उस फर्स्ट टर्म को चलो मैं एक मिनट के लिए मान लेता हूं कैपिटल ए, क्योंकि यहाँ पर स्मॉल ए मान लिया, यहाँ पर कैपिटल ए मान लेते हैं। तो ये जो कैपिटल ए है ये कितना दे रखा है, 3। और इसी तरीके से जो कॉमन डिफरेंस है, कॉमन डिफरेंस हम कितना लिखते हैं, कॉमन डिफरेंस आप जिसको डी से डिनोट करते हो, कैपिटल डी भी ले सकते हो, वो है A two minus A one. Capital A two और कैपिटल ए वन ले लेते हैं यहाँ पर, तो वो हो जाएगा टेन माइनस थ्री, कितना आ गया सेवन। तो अगर यहाँ से आप ए एन निकालते हो, इसको भी कैपिटल मान लो, जब सब कुछ कैपिटल मान के चल रहे हैं, ताकि दोनों एपीज में थोड़ा डिफरेंस हो जाए। तो ए एन इक्वल टू क्या हो जाएगा, A plus N minus one into D. ठीक है, ए एन की जगह पता नहीं क्या रखना है, ए की जगह पर क्या रख देंगे हम, 3 प्लस एन माइनस वन और डी की जगह पर क्या रख देंगे, 7। तो A N equal to three plus seven की जब एन में करेंगे तो सेवन एन, सेवन की जब वन में करेंगे तो सेवन। तो ए एन इक्वल टू क्या आ गया, 3 में से जब 7 को माइनस करोगे तो कितना आएगा, माइनस का 4। ये दोनों कांस्टेंट है ना, ये सेवन एन ऐसे ही आ जाएगा।
तो अब ये कह रहा था कि एनथ टर्म जो है दोनों की इक्वल है। तो हम क्या काम करेंगे? एनथ टर्म इस वाली एपी की क्या आई है? Sixty one plus two n इस वाली एपी की क्या आई है? Minus four plus seven n इन दोनों को इक्वल में रख देंगे। वहाँ से हमें एन की वैल्यू पता चल जाएगी। तो अब हम लास्ट में लिखते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन यहाँ पर हम लिख सकते हैं, इसने एनथ टर्म इक्वल बताई थी तो A n equal to A n हम रखने वाले हैं। तो ए एन की जगह पर क्या रख देते हैं? स्मॉल वाले की जगह sixty one plus two n और कैपिटल वाले की जगह पर minus four plus seven n. N वाले एक तरफ़ कर लो, डिजिट एक तरफ़, ये माइनस का फोर इधर ले आओ तो सिक्सटी वन माइनस का फोर इधर आकर प्लस का, ये सेवन एन इधर है ही, ये प्लस का टू एन इधर आकर कैसा हो जाएगा, माइनस का। सिक्सटी वन और फोर को प्लस करके कितना आया, सिक्सटी फाइव। सेवन में से जब इसको माइनस करोगे टू को तो कितना आ जाएगा, फाइव एन। अब ये जो फाइव है मल्टीप्लाई का, इधर आ जाएगा इसके डिवाइड में, तो यहाँ पर आप लिख सकते हो sixty five upon five equal to n. Five से इसको कैंसिल कर देंगे तो क्या आ जाएगा थर्टीन, तो एन की वैल्यू आ गई थर्टीन। मतलब दोनों ही एपी की जो थर्टीन नंबर की टर्म होगी ना, वो सेम होगी। आप चाहो तो चेक भी कर सकते हो, जैसे अगर आपको आंसर मिलाना है, आगे अगर आपसे पूछता है कि वो नंबर क्या है तो वो नंबर भी हम बता सकते हैं। जैसे यहाँ पर अगर आप एन की वैल्यू निकलते हो तो यहाँ पर एन एच टर्म पता चल जाएगी। आप चाहो तो डायरेक्ट भी निकाल सकते हो ए थर्टीन। ए थर्टीन का मतलब क्या है, ए प्लस ट्वेल्व डी। अगर आप इसके अंदर रखते हो तब भी आ जाएगा, इसके अंदर रखोगे तो भी आ जाएगा। जैसे यहाँ पर sixty one plus two n की जगह पर क्या रख देते हैं थर्टीन, तो ये हो जाएगा sixty one plus thirteen two जा ट्वेंटी सिक्स, इनको प्लस कर लो सिक्स और वन सेवन और सिक्स और टू कितना हो गया एट। तो एट्टी सेवन वो टर्म है जो इस एपी की भी आएगी और इसकी भी आएगी। जैसे यहाँ पर रख के देख लो, ये कितना आएगा minus four plus seven, n की जगह पर थर्टीन रख लिया तो ये हो जाएगा minus four plus thirteen seven जा नाइन्टी वन, तो नाइन्टी वन में से फोर गया तो कितना आएगा एट्टी सेवन। तो ये थर्टीन नंबर की जो टर्म है दोनों ही एपी में क्या आ रही है एट्टी सेवन, ठीक है, इसलिए इसने दिया था। अगर आप चाहो तो इससे भी निकाल सकते थे, तब भी एट्टी सेवन आती। एक ही जगह पर क्या रखते हैं यहाँ पर, यही रखते हैं सिक्सटी थ्री प्लस ट्वेल्व को ऐसे रखते और डी की जगह पर क्या रखते, डी कितना दे रखा है, डी है हमारे पास टू, तो ये आ जाता sixty three plus twelve two जा ट्वेंटी फोर, ठीक है। इसको आप क्या लिख सकते हो sixty three plus twenty four, तो थ्री और फोर कितना हो गया सेवन और सिक्स और टू कितना हो गया एट, ठीक है। तो ये जो मैंने पेंसिल से किया है ये आपको बस मैंने समझाया है, ये करना नहीं है आपको। जैसे अगर इसमें ये पूछा जाता है कि वो नंबर क्या है जो दोनों ही एपी का सेम है, जो एनथ टर्म इसने इक्वल बताई है वो क्या है, तो वो 87 है। और वो कौन से नंबर की टर्म है, तेरहवें नंबर की टर्म है दोनों ही एपी में। इसका तेरहवां नंबर और इसका तेरहवां नंबर दोनों के दोनों 87 आएँगे, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर आपको दिख रहा होगा एपी जरूर बड़ी है लेकिन इनका डिफरेंस बस दो दो का है। यहाँ पर एपी जो है उसकी शुरुआत छोटे नंबर से हुई है लेकिन डिफरेंस सात सात का है, ठीक है। ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन।
तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन दिया है डिटरमाइन द एपी इसमें एपी ही पूछ ली। Whose third term is sixteen जिसकी तीसरी तीसरी टर्म जो है वो सिक्सटीन है and the seventh term exceeds the fifth term by twelve और सातवीं टर्म जो है वो पांचवी टर्म से कितनी ज़्यादा बड़ी है या बढ़ रही है? ट्वेल्व तो देखो इसके अंदर हमें क्या क्या चीज़ दी है। एपी तो हमें फाइंड आउट करनी है। सबसे पहले हमें दे रखा है ए थ्री ए थ्री कितना दिया है? वो है सिक्सटीन और हमें बताया है कि ए सेवन मतलब सेवंथ वाली जो टर्म है, वो फिफ्थ टर्म से ट्वेल्व बड़ी है। फिफ्थ टर्म क्या है? ए फाइव और उससे भी ये कितनी बड़ी है? ट्वेल्व बड़ी ये है, लेकिन हमें प्लस करना होता है छोटी वाली में। जैसे अगर आपसे ये कह दिया गया कि एक तरफ़ है ट्वेंटी और एक तरफ़ है एट तो ये बताइए ट्वेंटी इस एट से कितना बड़ा है? ट्वेल्व बड़ा है, लेकिन अगर आप दोनों को इक्वल करना चाहते हो, दोनों के बीच में इक्वलिटी का साइन लगाना है तो आपको ट्वेल्व किसमें प्लस करना पड़ेगा? एट में तो प्लस करोगे, तभी तो ये दोनों इक्वल होंगे। तो ये तो पहले से ही ट्वेल्व बड़ी है। इसने बताया ना सेवंथ टर्म जो है वो एक्सीड कर रही है मतलब बड़ी है फिफ्थ टर्म से। तो हम फाइव ये जो ए फाइव है, इसमें प्लस करेंगे ट्वेल्व क्योंकि ये तो पहले से ही बड़ी है। जैसे यहाँ पर ये ट्वेंटी तो पहले से ही ट्वेल्व बड़ा है, हम एट में प्लस करेंगे ताकि ये इसके इक्वल में लिख सको। अब आपको पता होगा ए एन का फॉर्मूला क्या होता है? ए एन इक्वल टू होता है A plus N minus one into D तो यहाँ पर ए एन की जगह पर हम क्या रख सकते हैं? ए थ्री यहाँ पर ए को ऐसे लिख लेते हैं एन की जगह पर क्या रख दोगे? जैसे यहाँ एन की तो वैल्यू है ये थ्री तो यहाँ पर आप लिख सकते हो three minus one into D A plus two D लिख सकते हैं, सीधा सिंपल ये बात है। जैसे ए सेवन है तो ए प्लस सिक्स डी लिख दो ए फाइव है तो ए प्लस फोर डी लिख दो। ठीक है, मैं पूरा करके सॉल्व दिखाता हूँ आपको। A three equal to A plus यहाँ पर कितना हो जाएगा? टू डी तो ए थ्री की जगह पर क्या लिख सकते हैं? ए थ्री हमें दे रखा है, वो कितना है? Sixteen equal to A plus two D एक इक्वेशन बन गई है हमारे पास। एक इक्वेशन यहाँ से बना लेते हैं। तो ए सेवन को आप क्या लिख सकते हो? ए सेवन को हम लिख सकते हैं ए प्लस सिक्स डी ठीक है, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ अब यहाँ पर। इसमें एन की जगह पर आप सेवन रख दो तो सेवन माइनस वन कितना हो जाएगा? सिक्स डी ऐसे यहाँ पर ए फाइव है तो इसको क्या लिख सकते हैं? ए प्लस फोर डी भाई यहाँ पर एन की जगह फाइव रख दो फाइव माइनस वन कितना हो जाएगा? फोर और प्लस ट्वेल्व इस ए को इधर ले जाते हैं और डी को भी तो ए प्लस सिक्स डी और ये जो ए है इधर आकर माइनस का इक्वल टू के इधर ला रहे हैं फोर डी भी इधर आकर माइनस का और इक्वल टू में क्या बचा? ट्वेल्व ये ए प्लस का, ये ए माइनस का, ये दोनों कैंसिल हो गए। सिक्स डी में से फोर डी गए तो कितने डी बचे? Two D equal to twelve तो डी की वैल्यू कितनी आ जाएगी? ट्वेल्व अपॉन टू टू से कैंसिल हो गया कितने बार? सिक्स बार। तो डी की वैल्यू कितनी आ गई? सिक्स अब ये जो डी की वैल्यू सिक्स आई है, आप इसको इस वाली इक्वेशन में पुट कर दो। जैसे ये मान लीजिए फ़र्स्ट इक्वेशन है तो हम यहाँ पर लिखते हैं put the value of D in equation first. तो फ़र्स्ट इक्वेशन थी अपनी 16 equal to A plus two D या A plus two D equal to sixteen. तो 16 तो ऐसी लिख लेंगे, ए की जगह भी ऐसी लिख लेंगे टू और डी की जगह पर क्या रख देते हैं सिक्स।
अब यहाँ पर ये टू सिक्स जा कितना हो जाएगा? टू सिक्स जा हो गया ट्वेल्व, ये प्लस का ट्वेल्व इधर आकर कैसा हो जाएगा? माइनस का, और ए की वैल्यू हमारे पास कितनी आ जाएगी? फोर। ठीक है, अब हमारे पास ए बी है और डी भी है, हमें क्या बतानी थी? हमें बतानी थी एपी। तो एपी के लिए आपको यही दो चीज चाहिए, क्या क्या चाहिए? ए चाहिए और डी चाहिए, और आप एपी बना सकते हो। देखो जैसे अब यहां पर आप बनाते हैं क्या एपी। नाउ एपी क्या होगी? एपी हम कैसे बनाते हैं? पहली टर्म ए वन, फिर ए टू, फिर उसके बाद ए थ्री, ए फोर, इस तरीके से एपी आगे तक चलती रहती है। तो जिसमें जो ए वन है, ए वन का मतलब क्या होता है? ए वन तो ए ही लिखते हैं हम। उसके बाद ए टू को क्या लिख सकते हैं? ए टू को हम लिख सकते हैं A plus D. A three को क्या लिख सकते हैं? वन डी। ठीक है, जो भी यहाँ पर नंबर होता है उससे एक नंबर कम, जैसे सेवन था तो six D, A plus six D लिया था, ए फाइव था तो ए प्लस फोर डी, ऐसी ए टू है तो A plus one D, A three है तो क्या लेंगे? ए प्लस टू डी, और ऐसे ही ए फोर है अगर तो ए फोर को क्या लिखेंगे? ए प्लस थ्री डी। ठीक है, बस इन चारों से ही आप बता सकते हो, इतना ही काफी है। तो ए का मतलब क्या है? जो पहली टर्म है, तो पहली टर्म तो हमें पता है वो कितनी है, फोर, तो वो रख दो। फिर यहाँ पर फोर और डी की जगह पर क्या रख देंगे? डिफरेंस कितना है? सिक्स। फिर ए प्लस टू डी, देखो ए प्लस टू डी की तो हमारे पास वैल्यू पहले भी दे रखी है सिक्सटीन, आप चाहो तो यहीं से भी लिख सकते हो, वरना चाहो तो पूरा सॉल्व कर लेना। ए की जगह पर क्या रख देते हैं? फोर प्लस टू, और डी की जगह पर क्या रख देंगे? डी की जगह पर सिक्स, तब भी सिक्सटीन ही आएगा। उसके बाद A plus three D, A की जगह पर क्या रख देते हैं? फोर, फिर थ्री, और डी की जगह पर क्या आ गया? सिक्स। तो ये ए पी हमारे पास आ गई फोर, फोर और सिक्स कितने हो गए? टेन, और फिर ये हो गया टू सिक्स जा ट्वेल्व, ट्वेल्व और फोर कितने हो गए? सिक्सटीन। ठीक है, पहले मल्टीप्लाई करना, उसके बाद सिक्स थ्री जा एटीन, एटीन और फोर कितना हो गया? ट्वेंटी टू। ये हमारी एपी बन गई। और यहाँ पर आपको दिख भी रहा होगा सबके बीच में कितने कितने का डिफरेंस है, सिक्स सिक्स का डिफरेंस है। ठीक है, ऐसे आप एपी बना सकते हो। और ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। अब नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम करेंगे सेवनटीन और एटीन। ठीक है, इसमें कोई डाउट हो दोनों क्वेश्चंस में तो कमेंट करके पूछ लेना।